हेलो एवरीवन, आज है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई। इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में पेन पेपर भी रखिएगा और जो भी वर्ड यहाँ पे कवर कराया जा रहा है उसे नोट डाउन करते रहिएगा। तो चलिए देखते हैं पहला वर्ड। पहला वर्ड है ब्रिज्ड। ब्रिज्ड यहाँ पे वर्ब की तरह काम कर रहा है। तो वर्ड के साथ हम लोग ये भी देखेंगे कि ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है और जहाँ कहीं भी सफिक्स आएगा कि सफिक्स के थ्रू कैसे पार्ट्स ऑफ स्पीच को आइडेंटिफाई करना है तो वो भी आपको बताएंगे और आप उसे नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है make gap in and break through a wall, barrier और डिफेंस। यानी कि देखिए ब्रिज मतलब होता है गैप बनाना, ठीक है, किसी के थ्रू, चाहे वो एक दीवार हो गया, बैरियर हो गया या डिफेंस हो गया, तो उसको ब्रिज बोलते हैं। तो ब्रिज का हिंदी मीनिंग देखें तो उल्लंघन हो जाएगा, यानी कि किसी चीज़ का उल्लंघन कर देना, ठीक है। जैसे कोई दीवार है उसे जंप करके चला जाना, बैरियर क्रॉस कर जाना। जैसे आप देखते होंगे अक्सर डेली लाइफ में कि जहाँ फिर जो रेलवे का होता है क्रॉसिंग, वहाँ पे लोग अक्सर क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए कि रेलवे क्रॉसिंग हो गया और यहाँ से कोई रोड पास कर रहा है, तो यहाँ पे जो बैरियर लगाया जाता है लोग अक्सर इसके नीचे से घुस के निकलने का प्रयास करते हैं, थोड़ा सा वेट नहीं करते हैं और बहुत बार इससे हादसा भी हो जाता है। तो वो क्या कर रहे हैं, एक तरह से उल्लंघन कर रहे हैं। अगर इसके सिनोनिम्स की हम बात करें तो इसका सिनोनिम्स क्रैक हो जाएगा, रिफ्ट हो जाएगा, रप्चर हो जाएगा या फिर अपर्चर हो जाएगा। तो ये सारे सिनोनिम्स हो जाएंगे जिसका मीनिंग होता है उल्लंघन करना किसी चीज़ का। एंटोनिम्स की बात करें तो एग्रीमेंट यानी कि सहमति होना, क्लोजिंग, क्लोजर, जंक्चर, ये सारे जस्ट अपोजिट वर्ड हो गए ब्रिज के। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे पिक्चर में क्या दिखाया गया कि कोई एक लॉक है उसे ब्रेक कर दिया गया, यानी कि कोई ताला है, मतलब नियम है कि उसको नहीं ब्रेक करना है और उसे ब्रेक कर दिया गया। तो ये क्या हो गया, ब्रिज हो गया, जिसका मीनिंग होता है उल्लंघन करना। तो I hope आपको वर्ड क्लियर हो गया होगा। बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ। अगला वर्ड है एक्सपेक्टेड, जो कि एक एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है रिगार्डेड एज लाइकली। कोई चीज़ जो मतलब रिगार्ड किया गया है एज ए लाइकली, यानी कि एक्सपेक्टेड वैल्यू बोल सकते हैं, अपेक्षित। एक्सपेक्टेड मतलब क्या होता है, अपेक्षित। अगर सिनोनिम्स की बात करें तो नॉर्मल, कन्वेंशनल, फैमिलियर या फिर हैबिचुअल हो जाएगा। कोई चीज़ जो नॉर्मल हो, कन्वेंशनल, फैमिलियर, ठीक है, या फिर हैबिचुअल। यहाँ पे आप नॉर्मल में ए एल, कन्वेंशनल में ए एल और हैबिचुअल में ए एल देख रहे हैं। तो देखिए ए एल की बात करें तो ये एक एडजेक्टिव सफिक्स होता है, यानी कि जब भी वर्ड क्लास में ए एल आएगा वो वर्ड एडजेक्टिव की तरह काम करेगा। तो ये चीज़ आपको नोट डाउन कर लेना है। अगर इसके एंटोनिम्स की बात करें तो अनअनाउंस्ड हो जाएगा, अनहेराल्डेड हो जाएगा, अनप्रेडिक्टेड हो जाएगा या फिर अनएक्सपेक्टेड हो जाएगा। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, अपोजिट हो जाएंगे किसके, एक्सपेक्टेड के। अब बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है इवैक्यूएटिंग। इवैक्यूएटिंग की बात करें तो ये वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है The act of moving people from a dangerous place to somewhere safe, यानी कि ऐसा एक्ट जिसमें मूव किया जा रहा है पीपल को किसी एक खतरनाक जगह से सुरक्षित जगह पे, उसको बोलते हैं इवैक्यूएटिंग। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारे, अगर कोई भी कैटास्ट्रोफ आता है, यानी कि कोई आपदा, जैसे कभी भूकंप आ गया, बाढ़ आ गया, या फिर कहीं वॉर हो रहा है दो देश के बीच में, तो जो वहाँ के आम जनता है, जो पीपल है, पब्लिक है, उन्हें डेंजरस जगह से सेफ जगह पे ले जाने को इवैक्यूएट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इवैक्यूएटिंग। अगर इसके हिंदी मीनिंग की बात करें तो निकास हो जाएगा, यानी कि किसी को निकालना, कहीं फंसे हुए हैं जो उनको। सिनोनिम्स की बात करें तो एक्सपल्जन, क्लियरिंग, डिस्चार्ज या फिर इम्प्टिंग, ये सारे सिनोनिम्स हो जाएंगे। एंटोनिम्स की बात करें तो रिटेंशन हो जाएगा, अराइवल हो जाएगा, कमिंग हो जाएगा या फिर एंट्रेंस हो जाएगा। ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए इवैक्यूएटिंग के। जैसे आप देख सकते हैं कि मान लीजिए कि किसी बिल्डिंग में आग लगा है, ठीक है, तो यहाँ से लोगों को सेफली निकाला जा रहा है बाहर और सेफ जगह पर पहुँचाया जा रहा है। अगले वर्ड की बात करें तो अगला वर्ड है मिटिगेट। मिटिगेट वर्ब की तरह काम कर रहा है। अगर इसके मीनिंग की बात करें तो इसका मीनिंग होता है the action of reducing the severity, seriousness और पेनफुलनेस ऑफ समथिंग। तो मिटिगेट मतलब होता है किसी चीज़ को कम करना, रिड्यूस करना, घटा देना, ठीक है, चाहे वो सीरियसनेस हो, सेवेरिटी हो या पेनफुलनेस हो, उसको बोलते हैं मिटिगेट। अब इसको याद करने का ट्रिक भी है कि मिट्टी को गेट से हटा दो, यानी कि कम कर दो। मान लीजिए कि गेट के पास बहुत ज़्यादा मिट्टी हो गया तो उसको गेट से हटा दो, तो यानी कि कम कर दो। तो समझ में आ गया इसका मीनिंग। इसका हिंदी मीनिंग समन होता है या फिर कम करना। सिनोनिम्स की बात करें तो एलिविएट हो जाएगा, स्वेज हो जाएगा, लाइटन हो जाएगा या फिर रिलीव हो जाएगा। तो ये सारे सिमिलर वर्ड हो जाएंगे। अब देखते हैं अपोजिट वर्ड यानी कि एंटोनिम्स। तो डिस्क्वालिफिकेशन, इनएबिलिटी, इनएप्टीट्यूड या फिर लैक, ये सारे अपोजिट वर्ड हो जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं पिक्चर में भी, तो वर्ड के साथ साथ पिक्चर देखते रहिएगा, ये आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा वर्ड को विजुअलाइज करके याद करने में। अगला वर्ड है इंस्पेक्टेड, जो कि वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है to look at something closely और इन ग्रेट डिटेल। तो इंस्पेक्टेड मतलब होता है किसी चीज़ को क्लोजली यानी कि जाके पास से और डिटेल में देखना, ध्यान से देखना, उसको बोलते हैं इंस्पेक्टेड। तो इंस्पेक्टेड होता है निरीक्षित करना। क्या होता है? निरीक्षित करना, किसी चीज़ को निरीक्षण करना। सिनोनिम्स की बात करें तो एग्जामिन हो जाएगा, स्कैन हो जाएगा, स्क्रूटिनाइज हो जाएगा या फिर ऑडिट हो जाएगा। तो ये सारे सिमिलर वर्ड हो गए। एंटोनिम्स की बात करें तो किसी चीज़ को इग्नोर कर देना, मतलब नज़रअंदाज कर देना, ठीक है, नेगलेक्ट कर देना, ओवरलुक यानी कि ऊपर ऊपर से देख लेना। तो ये सारे क्या हो जाएंगे, इंस्पेक्टर के एंटोनिम्स हो जाएंगे। अब पिक्चर में देखिए कि यहाँ पे मान लीजिए कि कोई ये मैकेनिक्स है जो किसी चीज़ को क्लोजली देख रहा है, ध्यानपूर्वक देख रहा है, उसको एग्जामिन कर रहा है, ठीक है।
आगे होमवर्क का बात कर लेते हैं। तो होमवर्क में आपको यही बोलते हैं कि जो भी वर्ड यहाँ से आप सीख रहे हैं, कवर कराया जा रहा है इस सेशन के दौरान, उससे आप कोशिश कीजिए सेंटेंस बनाने का, और सेंटेंस बना के उसे कमेंट सेशन में कमेंट कीजिएगा। तो ये आपके लिए होमवर्क है, इसे ध्यान से ज़रूर करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला वर्ड, वर्ड है प्रॉम्प्टेड, जो कि वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है टू मूव टू एक्शन, यानी कि एक्शन, यानी कि एक्शन की तरफ मूव करना। तो प्रॉम्प्टेड मतलब होता है प्रेरित करना। मान लीजिए कि किसी को आप प्रेरित कर देंगे, इंस्पिरेशन, इंस्पायर्ड कर देंगे किसी को, तो वो बंदा क्या होगा, प्रेरित हो जाएगा और वो एक्शन में आ जाएगा, ठीक है। जैसे किसी को मोटिवेट करने के बाद वो क्या होता है, तुरंत पढ़ने बैठ जाता है। सिनोनिम्स की बात करें तो कॉज, ओकेजन, इलिसिट या फिर प्रोड्यूस, ये सारे सिमिलर वर्ड हो जाएंगे। एंटोनिम्स की बात करें तो एंटोनिम्स में डेटर हो जाएगा, रिस्ट्रेन हो जाएगा या फिर स्लो हो जाएगा। तो ये सारे एंटोनिम्स हो जाएंगे प्रॉम्प्टेड के। अब देख लेते हैं पिक्चर। तो I hope आपको सारे वर्ड समझ में आ गया होगा यहाँ तक। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है इंडल्जिंग। इंडल्जिंग वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है allow oneself to enjoy the pleasure of, यानी कि अपने आप को अलाउ करना इंजॉय करने के लिए किसी चीज़ के में, उसको बोलते हैं इंडल्जिंग। जैसे मान लीजिए कि आपके दोस्त लोग पार्टी कर रहे हैं और आपका एग्जाम है, तो आप पार्टी नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर आप सोचे कि चलो थोड़ा देर इंजॉय कर लेते हैं, रिफ्रेशमेंट मिलेगा माइंड को, तो अपने आप को अलाउ कर दिया, यानी कि इंडल्ज हो गए उस पार्टी में, यानी कि लिप्त हो गए उसमें, ठीक है। इसका अगर सिनोनिम्स देखें तो इंटरटेन यानी कि मजा करना, इंटरटेन करना, नॉरिश, पैम्पर या फिर सेटिएट, ये सारे सिनोनिम्स हो जाएंगे। एंटोनिम्स की बात करें तो डिप्राइव, डिससेटिस्फाई, इग्नोर या फिर नेग्लेक्ट, ये सारे एंटोनिम्स हो जाएंगे इंडल्जिंग के, ठीक है। ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए। डिप्राइव मतलब होता है वंचित होना, डिससेटिस्फाई यानी कि असंतुष्टि, इग्नोर कर देना किसी चीज़ को, नेग्लेक्ट कर देना यानी कि नज़रअंदाज कर देना। तो ये सारे क्या हो जाए, इंडल्जिंग के एंटोनिम्स हो गए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं पिक्चर में रिलेवेंट पिक्चर आप इंसर्ट करते हैं ताकि आप समझे उसको देख के। अगला वर्ड है क्लेमिंग। क्लेमिंग यहाँ पे वर्ब की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है state or assert that something is the case typically without providing evidence or proof, यानी कि बिना किसी गवाह सबूत के किसी चीज़ को पे दावा करना कि यह मेरा है, ठीक है, उसको बोलते हैं क्लेमिंग। तो क्लेमिंग मतलब होता है दावा करना, किसी चीज़ पे दावा करना, ठीक है। सिनोनिम्स की बात करें तो एजर्ट, डिक्लेयर, प्रोफेस या फिर एफॉर्म, ये सारे सिनोनिम्स हो जाएंगे। एंटोनिम्स की बात करें तो डिस्क्लेम, आंसर, ऑनेस्टी या फिर ट्रूथ, ये सारे एंटोनिम्स हो जाएंगे क्लेमिंग के। तो I hope आपको वर्ड समझ में आ गया होगा। जैसे मान लीजिए कि इंश्योरेंस वगैरह लोग क्लेम करते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, क्लेम करना, ठीक है। क्लेम मतलब दावा करना। नेक्स्ट एक्सपोज्ड है। एक्सपोज्ड यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है, जिसका मीनिंग होता है not protected from the wind and bad weather, मतलब किसी चीज़ को प्रोटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, चाहे वो हवा हो या फिर ख़राब मौसम हो, उसके वजह से, तो उसको बोलते हैं एक्सपोज्ड। तो एक्सपोज मतलब कोई चीज़ जो सामने आ गया उसको बोलते हैं। तो अनावृत इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा। सिनोनिम्स की अगर हम बात करें तो बेयर, डिफाइन, डिस्क्लोज या फिर डिस्कवर्ड। बेयर मतलब होता है कोई चीज़ जो नंगा हो, मतलब नंगा पैर जैसे नहीं होता बेयर फुट, तो नंगा पैर मतलब किसी चीज़ को खुला कर देना, एक्सपोज कर देना, ठीक है, डिफाइन कर देना, डिस्क्लोज कर देना या फिर डिस्कवर्ड, ये सारे सिनोनिम्स हो जाएंगे। एंटोनिम्स की बात करें तो क्लोट यानी किसी चीज़ पे पर्दा डाल देना, हिडन छुपा देना, एम्बिगियस, ब्लॉक्ड, ये सारे एंटोनिम्स हो जाएंगे। जैसे मान लीजिए कि कोई ये मैजिशियन है, ठीक है, तो इसका पर्दाफाश हो गया कि ये मतलब मैजिक नहीं कर रहा था, ये बस ऐसे ही झूठ लोगों को उल्लू बना रहा था, तो ये क्या हो गया, एक्सपोज हो गया, इसका जो जादू था वो एक्सपोज हो गया। आगे चलते हैं, आगे नेक्स्ट वर्ड है बैरिकेटेड। बैरिकेटेड यहाँ बैरिकेडेड यहाँ पे एक वर्ब की तरह काम कर रहा है जिसका मीनिंग होता है ब्लॉक और defence with a barricade. Block और डिफेंड विथ ए बैरिकेड, तो बैरिकेड के साथ किसी चीज़ को रोक देना, जाम कर देना, उसको बोलते हैं बैरिकेडेड, यानी कि बांधना। इसका हिंदी मीनिंग बांधना हो जाएगा। सिनोनिम्स की बात करें तो ब्लॉकेड, ऑब्स्ट्रक्ट, क्लोजअप या फिर बार हो जाएगा। ब्लॉकेड, ऑब्स्ट्रक्ट, क्लोजअप या फिर बार, बार लगा देना। जैसे आप बता रहे थे आपको रेलवे क्रॉसिंग जैसे ये है, ठीक है, ये रेलवे क्रॉसिंग हो गया और यहाँ से कोई रोड जा रहा है तो इसको ब्लॉक कर दिया जाता है जब ट्रेन आने वाला होता है, इस तरह का बार लगा के उसको बोलते हैं बैरिकेड, ठीक है। जैसे आप कहीं जा रहे होंगे तो जब कहीं कहीं इस तरह का बैरिकेड लगाया गया रहता है आपको रुकने के लिए, जैसे टोल टेक टोल रोड से जा रहे होंगे तो वहाँ पे देखने को मिलता है। एंटोनिम्स की बात करें तो डोर हो जाएगा, एंट्रेंस हो जाएगा, गेट या फिर डोरवे, ये सारे अपोजिट वर्ड हो गए, ठीक है। तो I hope आपको सारे वर्ड समझ में आ गया होगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे घेरा गया है किसी चीज़ को, तो बैरिकेटेड मतलब होता है किसी चीज़ को घेर देना, रोक देना कि वहाँ से कोई नहीं जा पाए। तो आज के लिए इतना ही। आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।